नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा ये खास कार्यक्रम politicswithprabhakar। आज भी चर्चा 30 सितंबर को भवानीपुर में होने वाले उपचुनाव की। इस हाई प्रोफाइल हाई वोल्टेज उपचुनाव के लिए प्रचार अभियान आज यानी सोमवार शाम को थम गया। आज दोनों दावेदारों यानी टीएमसी और बीजेपी ने चुनाव अभियान में अपनी पूरी ताकत झोंक दी। अब भवानीपुर के जद्दू बाबू बाजार इलाके में पूर्व प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष के नेतृत्व में एक जुलूस निकला था। इस पर कथित तृणमूल कांग्रेस समर्थकों ने हमला किया, जिसमें एक, अ, बीजेपी समर्थक घायल हो गया। उसके बाद दिलीप घोष ने भवानीपुर में मतदान रद्द करने की मांग उठाई है। दूसरी ओर बीजेपी के एक प्रतिनिधिमंडल ने आज चुनाव, अ, मुख्य चुनाव अधिकारी से मुलाकात की। उसने चुनाव रद्द करने की मांग तो नहीं उठाई, लेकिन कहा कि मतदान के दिन धारा 144 लागू की जानी चाहिए और, अ, इसी के तहत चुनाव कराया जाना चाहिए। दूसरी ओर ममता बनर्जी ने कहा कि भवानीपुर से जो खेला शुरू होगा वो, अ, पूरे देश में जाके खत्म होगा, भारत की जीत पर खत्म होगा। उनका इशारा 2024 के लोकसभा चुनाव की ओर था। आप पूरी रिपोर्ट विस्तार से देखिए। आज आखिरी दिन क्या-क्या हुआ मैं आपको बताऊंगा। रिपोर्ट जचे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मित्रों और दो परिजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और घंटी का निशान भी दबा दीजिए। उससे मेरे कार्यक्रमों की आपको समय रहते सूचना मिल जाएगी। आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट। आप जानते हैं 30 तारीख को मतदान होना है, उसके पहले आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन था। दोनों दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी। हालांकि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने रविवार को ही दो सभाएं कर अपना चुनाव अभियान लगभग खत्म कर दिया था। आज उनकी पार्टी के दूसरे नेताओं ने नुक्कड़ सभाएं की और घर-घर जाकर एक, आ, सबसे अपील की वोटरों से ममता का समर्थन करने के लिए, घर से निकलकर मतदान केंद्र तक जाकर वोट डालने के लिए। दूसरी ओर बीजेपी ने भी, आ, भवानीपुर विधानसभा क्षेत्र के 8 वार्ड हैं, लगभग हर वार्ड में अलग-अलग नेताओं ने दौरे किए, छोटी-छोटी रैलियां निकाली, नुक्कड़ सभाओं को संबोधित किया। ऐसी ही एक रैली पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष के नेतृत्व में निकली थी भवानीपुर के जद्दू बाबू बाजार इलाके में। वहां कथित तृणमूल कांग्रेस समर्थकों ने दिलीप घोष के जुलूस पर नेतृत्व में जो जुलूस निकला था उस पर हमला किया और वो उसमें एक व्यक्ति घायल हो गया। प्रियंका टिबड़ेवाल जो उम्मीदवार हैं उनके समर्थन में ये जुलूस निकला था। वहाँ पहले तृणमूल कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया, नारेबाजी की, उसके उसी दौरान धक्का मुक्की हुई और एक बीजेपी के कार्यकर्ता का सिर फट गया। बाद में पत्रकारों से बातचीत के दौरान दिलीप घोष ने कहा कि हमने पहले से ही पुलिस को पुलिस को इस जुलूस के बारे में सूचना दी थी, लेकिन पुलिस की ओर से कोई सहयोग नहीं मिला। एक पुलिस वाला हमें बचाने आया था तो उसके साथ भी मारपीट की गई। दिलीप का कहना था कि तृणमूल कांग्रेस हार के डर से, हार की आशंका से यह सब कर रही है। हमने बार बार चुनाव आयोग को आ, इसकी जानकारी दी है, लेकिन उसने अब तक कोई कदम नहीं उठाया है। और उनका कहना था कि भवानीपुर इलाके में शांतिपूर्ण तरीके से मतदान संभव नहीं है, इसलिए फ़िलहाल मतदान रोक दिया जाना चाहिए। लेकिन दूसरी ओर शाम को एक प्रतिनिधिमंडल यहाँ मुख्य चुनाव अधिकारी से मिला और उसने मतदान स्थगित करने का कोई जिक्र तक नहीं किया। आ, इस प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग से कहा कि धारा 144 लागू की जानी चाहिए भवानीपुर में और उसी के तहत चुनाव कराया जाना चाहिए। और बीजेपी के एक नेता ने कहा कि दिलीप घोष ने जो कहा है वह नाराज़गी में कहा है, इसलिए वोट स्थगित करने की, मतदान स्थगित करने की बात कही है, लेकिन ठीक से मतदान कराना चुनाव आयोग का जिम्मेदारी है। उम्मीद है वह अपनी इस जिम्मेदारी का ठीक से निर्वहन करेगा। दूसरी ओर ममता बनर्जी ने कहा है कि भवानीपुर में जो खेल शुरू हुआ है वह भारत की जीत के साथ खत्म होगा। और अपने प्रचार अभियान के दौरान रविवार रात को एक नुक्कड़ सभा में उन्होंने कहा, एक खेल यानी अप्रैल मई का विधानसभा चुनाव हो गया है, उसमें बंगाल ने खेल दिखा दिया है, अब यह जो दूसरा खेल शुरू हुआ है यह भारत की जीत पर खत्म होगा। अभिषेक बनर्जी ने भी ममता के समर्थन में चुनाव प्रचार किया है। आप जानते हैं वो ममता बनर्जी के भतीजे हैं, डायमंड हार्बर सीट से सांसद हैं तृणमूल कांग्रेस के। उनका कहना है कि हम यानी तृणमूल कांग्रेस अब असम और केरल में भी अपने पांव जमा रही है। ऐसा कोई राज्य नहीं है जहां के लोगों से हमें समर्थन नहीं मिल रहा है। सब लोग आवाज़ उठा रहे हैं कि ममता बनर्जी ही चाहिए। लाखों पत्र हमें मिल रहे हैं और वहाँ से आवाज़ें उठ रही है कि देश का नेता कैसा हो, ममता बनर्जी जैसा हो।
और तृणमूल कांग्रेस अब भवानीपुर के इस उपचुनाव को लोकसभा चुनाव 2024 के उसकी तैयारियों के तौर पर ले रही है और ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी ने भी यह बात साफ कर दी है और एक ही सुर में उन्होंने कांग्रेस और दूसरे विपक्षी दलों से खुद को अलग कर दिखाया है। इसीलिए अभिषेक और ममता ने भी कांग्रेस पर लगातार हमले किए हैं और ममता ने अपनी एक रैली में कहा कि कांग्रेस के साथ सीपीएम का तालमेल है, इसीलिए मैंने कांग्रेस से नाता तोड़ा था और उन दोनों का ये तालमेल अब भी जस का तस है। कांग्रेस और बीजेपी में भी गोपनीय मिलीभगत है, इसलिए इस चुनाव में यह तीनों दल मिलकर कई तरह के कारनामे करेंगे, कई तरह के कांड करेंगे। दूसरी ओर अभिषेक ने कहा कि कांग्रेस, सीपीएम, शरद पवार की एनसीपी और बीएसपी के तरह ममता बनर्जी की तृणमूल कांग्रेस भी सर्वभारतीय यानी राष्ट्रीय दल है, इसलिए हम किसी के सामने सिर नहीं झुकाएंगे, अपनी रीढ़ सीधी रखेंगे। और तृणमूल कांग्रेस ही अकेली ऐसी पार्टी है जो लगातार केंद्र के साथ, बीजेपी के साथ लड़ाई कर रही है और उसे धूल चटा रही है। दूसरी ओर अब मौसम विभाग की एक चेतावनी ने तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी दोनों की चिंता बढ़ा दी है। दरअसल बंगाल की खाड़ी पर निम्न दबाव के कारण मंगलवार सुबह से लेकर बुधवार शाम तक भारी बारिश की भविष्यवाणी की है मौसम विभाग ने कोलकाता और उसके आसपास के इलाकों में। ऐसे में जल जमाव का खतरा हो गया है पैदा और बीते सप्ताह भी लगातार भारी बारिश के कारण आप जानते हैं कोलकाता के कई इलाके पानी में डूबे रहे थे। अब इन दलों की चिंता यह है कि अगर जल जमाव की स्थिति हुई, भारी बारिश हुई तो वोटरों का घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा। वैसे भी भवानीपुर में मतदान का औसत 50% ही होता रहा है, ज़्यादा लोग वोट देने घरों से नहीं निकलते हैं। टीएमसी की कोशिश है कि इस बार ज़्यादा से ज़्यादा लोग घरों से बाहर निकलें और अभिषेक बनर्जी ने दावा भी किया कि हम चाहते हैं कि ममता बनर्जी कम से कम 1 लाख वोटों के अंतर से इस सीट पर जीतें। और आ, तो ये सब चीज़ें चल रही है। प्रियंका टिबड़ेवाल तो घर घर गई बीजेपी की, उन्होंने सोशल मीडिया का भी सहारा लिया है। वो कहती है कि यह लड़ाई अन्याय के खिलाफ और न्याय के लिए है। हालांकि भवानीपुर के तमाम लोगों का कहना है कि ममता बनर्जी की जीत में कोई संदेह नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी चुनाव में जीत हार के बारे में पक्के तौर पर भविष्यवाणी करना मुश्किल है। आगे जो होगा, कल परसों क्या होता है मैं आपको बताता रहूंगा। देखते रहिए मेरा चैनल, जचे तो इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और घंटी का निशान दबाएं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, नमस्कार।